आखिरकार आजाद समाज पार्टी ने अकेले चुनाव लड़ने का फैसला किया है। इस पर बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद है चंद्रशेखर आजाद। आखिरकार जो गठबंधन आप करना चाह रहे थे वो नहीं हुआ और अब आप अकेले ही चुनाव में उतरने जा रहे हैं।
देखिए, मैंने प्रयास किया था कि किसी भी कीमत पे विपक्ष में बिखराव ना हो और इसके लिए मैं सारी कुर्बानी देने को तैयार था। और मैं समझता हूं मैंने जो समय दिया था उस तक मैंने इंतजार भी किया, लेकिन हम यहाँ किसी की दया पे नहीं है। आज जहां Chandrashekhar खड़े हैं वो भीम आर्मी आजाद समाज पार्टी के संघर्ष से, बहुजन समाज के संघर्ष से हैं। तो मैं समझता हूं कि जितना रोकना का प्रयास मैंने किया उतना दूसरों को भी करना चाहिए था। मैंने अपनी तरफ से पूरा प्रयास किया, मेरी निष्ठा थी बहुजन समाज के लोगों के साथ, क्योंकि मैंने पिछले पांच साल में बहुत कुछ खोया है। पिछले पांच साल में दो साल के करीब तो मैं लगभग जेल में ही रहा। मैंने लाठियां खाई, सौ से ज्यादा मुकदमे झेले। जो तमाम विपक्ष आज चुनावी में वोट मांगने के लिए आ गया, वो विपक्ष का एक आधा नेता छोड़ के कोई सड़क पे भी नहीं था। तो मैं समझता हूं कि जब वो लोग सड़क पे भी नहीं थे तो आज वोट के लिए आए तो उनको सिर्फ वोट की राजनीति करनी है और हमें जनता के हितों की रक्षा, उनके मुद्दों की, उनकी लड़ाई की राजनीति करनी है।
कितने सीटों पर चुनाव लड़ेंगे आज?
अभी तय हुआ कि आजाद समाज पार्टी सभी सीटों पर चुनाव लड़ेगी, क्योंकि हम पे कैडर है, हम पे बूथ तक का कार्यकर्ता, उन कार्यकर्ता के भरोसे हम लोग चुनाव लड़ेंगे। और एक हमने सामाजिक न्याय समिति जो बनती है कि जिसकी इतनी संख्या पर उसकी इतनी हिस्सेदारी, हमने उसका भी व्याख्यान कराया कि हम कितने कितने परसेंट टिकट जो है वो सब लोगों को देंगे। हम 45% के करीब टिकट जो है वो पिछड़े वर्ग के लोगों को देंगे और 30% के करीब जो है टिकट वो दलित समाज के लोगों को देंगे। 18% टिकट जो है हम मुस्लिम भाइयों को देंगे और 2 से 5% टिकट जो है एडजस्ट करके हम जो अन्य धार्मिक अल्पसंख्यक और एसटी के लोग हैं उनको देंगे। हम एक प्रतिनिधित्व देंगे जिससे कि अगर वो लोग जीत के आते हैं तो वो अपनी संख्या के आधार पर अपने हितों की रक्षा के लिए लड़े और नीतियां बनाएं।
एक सवाल ये भी है कि अभी आपने जो लिस्ट जारी की तैंतीस लोगों की चुनाव के लिए, उसमें आपका नाम नहीं है, क्या आप चुनाव लड़ेंगे या नहीं लड़ेंगे?
देखिए, मैंने कहा कि मैं तो कार्यकर्ता हूं पार्टी का। पार्टी जो जिम्मेदारी देगी किसी चुनाव में जाके एक सीट पे काम करने की, दस सीट पे काम करने की, सभी सीट पे काम करने की, मैं उस काम को अदा करूंगा और मैं पार्टी गाइडलाइन से कभी ऊपर नहीं जाता हूं।
अगर आपने ये भी कहा कि
आपने सवाल छोड़ा है, मैं पार्टी के लोगों से कहूंगा कि वो मुझे अगर कहीं लड़ाना चाहते हैं तो मुझे बताएं, तो मैं अपनी बात रखूंगा। और उन्होंने इजाजत दी, अगर मुझे मौका मिला तो मैं मुख्यमंत्री के खिलाफ लड़ूंगा।
हाँ, मैं यही पूछना चाह रहा था कि क्या Gorakhpur से भी चुनाव लड़ सकते हैं आप?
हाँ, बिल्कुल लड़ सकते हैं।
लेकिन कुछ लोगों का नाम लिया है कि जहां पे आप उनके सामने उम्मीदवार नहीं उतारेंगे, अपने कुछ लोगों को आपने तय किया है, वो कौन है और क्यों?
देखिए, जयंत चौधरी जी के खिलाफ हम लोग प्रत्याशी नहीं उतारेंगे अगर वो लड़ेंगे, शिवपाल जी के खिलाफ नहीं उतारेंगे, स्वामीप्रसाद मौर्य और ओपी राजभर, इन चारों सीनियर लोगों के खिलाफ हम लोग प्रत्याशी नहीं उड़ाएंगे, लड़, उतारेंगे। हम चाहेंगे लोग सदन में जाएं और अपने क्षेत्रों में अपने हितों की रक्षा, अपने समाज के हितों की रक्षा के लिए लड़ें।
अखिलेश यादव,
वो लड़ेंगे तो उनके खिलाफ भी नहीं उतारेंगे। जाइए।
तो अखिलेश यादव अगर चुनाव लड़ेंगे तो उनके खिलाफ भी प्रत्याशी नहीं उतारेंगे, ये कहना है Chandrashekhar आज़ाद का, जिनका कहना है कि वो अब तय कर चुके हैं कि अकेले चुनाव लड़ेंगे। कैमरामैन निखिल रस्तोगी के साथ प्रफुल्ल श्रीवास्तव, एबीपी न्यूज़ नोएडा।
ABP news आपको रखे आगे।